Hello class 2 children, how are you? Today I will teach you maths exercise 12 geometry. Children, आज मैं आपको ज्योमेट्री पढ़ाने जा रही हूँ। चिल्ड्रन, इसमें आपको सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन यहाँ देखिए, नेम द शेप्स। सबसे पहले मैं आपको शेप्स के बारे में बताऊंगी कि ये जो पिक्चर्स आपको दिए गए हैं, बुक में दिए गए हुए हैं, वो शेप्स के नाम क्या हैं और उसमें कितने साइड्स होते हैं और कितने कॉर्नर्स होते हैं, ये मैं आपको बताऊंगी। चिल्ड्रन, ये जो फर्स्ट वाला जो देख रहे हैं वो क्या है? ट्रायंगल है। क्या है वो? ट्रायंगल। और ट्रायंगल में क्या होते हैं? It has three sides and three corner. जितने साइड्स होंगे उसमें उतने कॉर्नर्स भी होंगे। ठीक है चिल्ड्रन, उसके बगल वाला देखिए वो स्क्वायर है। स्क्वायर है तो स्क्वायर में क्या होगा? ये स्क्वायर्स में क्या है? फोर साइड है। It has four sides and four corner. देखिए फोर साइड से ये अटैच है ना, first line, second line, third line and four line. Four line से जुड़ा हुआ है ये स्क्वायर और ये फोर, ये फोर साइड्स हैं, उसके कॉर्नर भी क्या होंगे? फोर होंगे। और तो ये आपको मैं बता दे रही हूँ। फिर उसके बगल वाला को क्या बोलेंगे? रेक्टेंगल। रेक्टेंगल है तो इट हैज़ फोर साइड, इसमें भी फोर साइड है और इसमें कितने कॉर्नर है? इसमें फोर कॉर्नर है। जितने साइड्स होंगे उतने कॉर्नर्स भी होंगे, ये बात आप ध्यान में रख लीजिए। ओके, और ये क्या है? सर्कल। सर्कल है तो it has no sides and no corner, it goes round and round. अब चिल्ड्रन एक को ही देखे होंगे आप, एक जो है वो ओवल है, उसको सर्कल नहीं बोलेंगे, उसको ओवल बोलेंगे। ठीक है, उसके बारे में इसमें चर्चा नहीं किया गया, डिस्कस नहीं किया गया, इसलिए मैं नहीं बताऊँ बताऊंगी। ऐसे आप जान लो, एक का जो शेप होता है वो सर्कल नहीं होता है, उसको क्या हम लोग बोलेंगे? ओवल बोलेंगे। इसमें भी नो साइड्स होते हैं और नो कॉर्नर्स होते हैं, it goes round and round. पर ये आपको यहाँ पर इसमें नहीं बताना है, फिर भी मैं इसलिए बता दी हूँ, कोई भी ऑब्जेक्ट दिए जाएंगे तो आपको उसको बताना पड़ेगा कि कौन से शेप में है, तो आप कंफ्यूज नहीं होना और उसको ओवल लिखना। ओके चिल्ड्रन, क्वेश्चन नंबर, अब देखिए क्वेश्चन नंबर वन देख लीजिए, नेम द शेप. शेप्स के बारे में मैं आपको बता दी, how many sides and how many corners. तो इसमें सब मैं सबके बारे में बता दी, जितने साइड्स होंगे उतने कॉर्नर होंगे। तो नेम लिख दीजिएगा यहाँ पे, ट्रायंगल, स्क्वायर, रेक्टेंगल और सर्कल। और इसमें कितने कितने साइड्स होंगे वो लिख दीजिएगा, जिसमें साइड्स नहीं होंगे उसमें लिखिएगा no sides and no corners. Okay children, अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखिए, draw a line to make the rectangle. इसमें लाइन ड्रॉ करके इसमें क्या बनाना है? रेक्टेंगल बनाना है। और ये बना सकते हो। बी में क्या करना है? इंटू टू ट्रायंगल, इसमें टू ट्रायंगल इसमें बनाना है लाइन खींच के, ठीक है, वो आप कर लोगे। Question number three, name the solid shape each of the following object show. तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट दिया गया है, आपको इसको सॉलिड शेप बताना है। तो सबसे पहले आप ये जान लो कि कौन-कौन सा थिंग्स है और उसको कैसे पहचानोगे। अगर गोल होगा तो उसको बोलते हैं हम लोग स्फेयर, स्फेयर बोलते हैं। अगर जो आप बी नंबर में देख रहे हो लंबा सा बॉक्स जैसा बना हुआ है, लगता है ये बॉटल है कि कुछ है, तो वो क्या होगा, सिलेंड्रिक, सिलेंडर, सिलेंडर के शेप में होगा। और जो नंबर सी में है वो आपको क्यूबॉइड दिख रहा है और नंबर फोर में जो है वो क्यूब दिख रहा है। तो ये सब जो है सॉलिड शेप में होते हैं। सॉलिड शेप का ना, के बारे में आपको बता देती हूँ। सॉलिड शेप जो होते हैं क्यूब में क्यूबॉइड, स्फेयर, कोन और सिलेंडर होते हैं ना। तो इसके बारे में मैं आपको बता दी हूँ। और इस पिक्चर्स में आपको मैं अच्छे से नहीं बता रही हूँ। यहाँ देखो, सॉरी, यहाँ पर आप जान लो स्फेयर मतलब होता है सर्कल और क्यूबॉइड मतलब होता है जैसे रेक्टेंगल है ना हम लोग का, उस, उसको बोलते हैं वो क्यूबॉइड में है। और जो क्यूब में आपको आ जाएगा वो हम लोग जो लूडो खेलते हैं उसकी गोटी होती है, छक्का जो बोलते हैं उस वो शेप में आ जाएगा। और कोन जो होता है वो बर्थडे वाला कैप जानते हैं आप, जो बच्चे पहनते हैं बर्थडे वाला कैप, वो कोन शेप में होता है ना। और ये सब जान लीजिए और इसको अपने माइंड में सेट कर कर आप इसको बताइए कि ये आप कैसे इसमें थिंग्स देखकर आप कैसे इसमें लिख सकते हो कि name the solid shape each of the following object show. तो अब ये आपको दिख रहा है ये गोल जैसा बना हुआ है और ये क्या है, तो आप इसमें लिख सकते हो कि ये आप स्फीयर लिख दोगे। और ये बी नंबर में क्या कैसा दिख रहा है आपको ये बॉटल, तो सिलेंडर शेप में है तो उसको सिलेंडर, सिलेंडर में कर दोगे। और सी नंबर में आपको कैसा दिख रहा है, ये आपको क्यूबॉइड दिख रहा है तो क्यूबॉइड में लिख दोगे। और डी नंबर में आपको कैसा दिख रहा है, क्यूब के जैसा दिख रहा है तो इसको आप क्यूब में लिख दोगे, क्यूब लिख दोगे, ठीक है, है ना। तो ये आप कर सकते हो, ठीक है। और बॉल भी रहता है, बॉल तो वो भी हम स्फीयर में ही लिखते, ठीक है। तो ये आप कर लोगे। उसके बाद straight line and curve line. अब स्ट्रेट लाइन और कर्व लाइन के बारे में मैं आपको इसमें बताऊंगी कि आपको क्या करना है, कैसे पहचानना है कि स्ट्रेट लाइन और कर्व लाइन किसको बोलते हैं। जब भी हम लोग पैदल चलते हैं और सीधा चलते हैं तो हम लोग कहते हैं वो स्ट्रेट लाइन है। जब भी हम लोग असेंबली में खड़े होते हैं और लाइन लगाते हैं बच्चों को, लाइन में खड़े करते हैं तो उसको हम लोग स्ट्रेट लाइन में खड़े करते हैं, है ना? आप लोग देखे हैं ना असेंबली में जब टीचर्स बच्चे को खड़े करती हैं तो हाँ तो वो उसको बोलते हैं स्ट्रेट लाइन। और जब हम लोग गोल बनाकर और जब हम लोग ट्रेन की पटरी की तरह छुक छुक गाड़ी वाला गेम खेलते हैं, उसमें देखते हैं बच्चे एकदम कभी इधर घूमते हैं, कभी उधर घूमते हैं, कभी इधर चलते हैं, है ना? तो वो क्या होता है, वो कर्व हो जाता है, उसको बोलते हैं कर्व लाइन। कभी कभी आप रोड पे भी देखोगे कि उसी तरह से बना रहता है कि कर्व की तरह उसको मूव करके रोड क्रॉस करना पड़ता है और चलना पड़ता है कर्व के ही स्टाइल में। बाहर जाओगे तो देखोगे, पटना दिल्ली इस समय देखोगे कि उस तरह से बना रहता है और रोड पे, और आपको उसी कर्व रोड पे ही चलना पड़ जाना पड़ता है, चाहे वो बस चले, चाहे वो मोटरसाइकिल या साइकिल, है ना चिल्ड्रन? ये सिंगल स्ट्रेट लाइन जो होता है वो सीधा लाइन खींचोगे तो उसको स्ट्रेट लाइन होगा। जैसे हम और तुम पकड़े रहेंगे एक रस्सी को, रोप को, तो वो सीधा लाइन पकड़ेंगे तो स्ट्रेट लाइन होगा। और उसी को जब हम लोग जंपिंग करवाएंगे पकड़ के, स्पीकिंग करवाएंगे उस रोप को, तो वो क्या हो जाएगा, कर्व लाइन हो जाएगा। ये लाइन is represented as, ये स्ट्रेट लाइन जो है सीधा दिखेगा, एरो की तरह बना हुआ है ना, एरो दिखा के यहाँ बना हुआ है रेड कलर का, उसको बोलेंगे स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ स्ट्रेट लाइन, अब स्ट्रेट लाइंस के भी टाइप होते हैं। एक तो होते हैं एक हॉरिजेंटल, एक होते हैं वर्टिकल, एक होते हैं सैलेंटिंग। तो हॉरिजेंटल में कैसे होते हैं, वो सीधा रखा रहेगा तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, हॉरिजेंटल, ठीक है। A horizontal line is that which goes straight across, ठीक है, सीधा लाइन खींचा रहेगा तो उसको क्या हम लोग बोलेंगे, हॉरिजेंटल। और यहाँ पर देखिए कर्व में, कर्व वर्टिकल में हम लोग बोलेंगे जब वो ऊपर ऐसे पकड़ के और नीचे इस तरह से लटका रहेगा, जो आप पिक्चर्स में देख रहे हो यहाँ पर स्टैंडिंग लाइन, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वर्टिकल। और वर्टिकल बोलते हैं। ये दो लाइन के बारे में मैं आपको बताई हूँ और इसको आप देखो कि इस लाइन में देखो यहाँ पर सीधा सीधा खींचा हुआ है लाइन, तो वो हो जाएगा हॉरिजेंटल। और उसको यहाँ पर देखिए, और जब हम स्क्वायर वाला कॉपी देखें, आप लोग अपना मैथ्स की कॉपी देखें, स्क्वायर वाला लाइन, स्क्वायर वाली कॉपी, उसमें देखिए बॉक्स बॉक्स बना रहता है, जो सीधा सीधा जो लाइन खींचा रहता है, पहले फर्स्ट से लेकर लास्ट तक लाइन खींचा रहता है, वो हो जाएगा आप लोग का हॉरिजेंटल।
और जब उसके ऊपर से जो लाइन खींचते हैं हम लोग तो वो क्या हो जाएगा हम लोग का? हॉरिजेंटल। क्या हो जाएगा वो लाइन? हॉरिजेंटल लाइन हो जाएगा, है ना चिल्ड्रन? इसमें भी देखिए आप पेज ऑफ your notebook, यहाँ पर देखिए मार्जिन जो दिए रहते हैं उसमें बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगी कि हॉरिजेंटल किसको बोलते हैं और वर्टिकल किसको बोलते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए क्रिकेट स्टंप, यहाँ पर जो क्रिकेट जब स्टार्ट होता है तो यहाँ विकेट बना रहता है, उसमें देखिए यहाँ पर वन टू थ्री स्टिक देख रहे हैं ना, वो वन टू थ्री स्टिक्स जो है वो आपको वर्टिकल में है और उसके ऊपर जो रखा हुआ है स्टिक वो क्या है, हॉरिजेंटल में। तो ऐसे आप समझ जाओ, ठीक है। और ये जो रखा हुआ है एरो ये कैसे है, ये वर्टिकल लाइन है, ये क्या है, ये वर्टिकल लाइन है। तो आपको मैं इस चैप्टर्स में इतनी सारी बातें बताई हूँ और इतनी बातें अपने माइंड में सेट कर कर आप इसमें बनाना, और कुछ मैं क्वेश्चंस आपको वर्कशीट में बनाने के लिए दूंगी और कुछ आप बुक का बनाओगे, ठीक है चिल्ड्रन। Okay, bye bye.